हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PROFIT STUDY में। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले रेलवे अप्रेंटिसशिप 2023 के अंतर्गत आप सभी को पता है कि आपका north western railway का जो पोस्ट का बात करें तो आपका 2026 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन आज से कुछ दिन पहले रिलीज किया गया था और फाइनली इसका 10 जनवरी के डेट से ऑनलाइन आवेदन भी शुरू हो गया होगा। और बहुत सारे कैंडिडेट यहाँ पे जल्दी जल्दी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं। अगर लास्ट डेट का बात करें तो लास्ट डेट आपका 10 फरवरी 2023 रखा गया है। 10 जनवरी से स्टार्ट हुआ। आप सभी को पता है कि कोई भी फॉर्म आता है सरकारी जिसमें आपका मैक्सिमम एक महीना का जो समय है वो कैंडिडेट को फॉर्म फिल के लिए दिया जाता है। सेम आपका वही वैसे ही एन एफ आर अप्रेंटिसशिप पे भी दिया गया है एक मंथ का। जो आपका लास्ट डेट है 10 फरवरी के आसपास आपका लास्ट डेट देखने को मिल रहा है। 2026 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप का भर्ती का नोटिफिकेशन निकाला गया है। जब इसका नोटिफिकेशन आया तो हम आपको सबसे पहले प्रोवाइड किए थे। उसके बाद इसका ऑनलाइन स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिल करना है, कितना टेंथ में मार्क्स डालना है, कितना नहीं डालना है, इसके रिगार्डिंग भी सेपरेट वीडियो आपको प्रोवाइड की। अगर आप अभी तक आपने फॉर्म फिलअप नहीं किया तो फॉर्म फिल करने से पहले ये कट ऑफ वाला वीडियो तो देख ही लीजिएगा। इसके साथ साथ स्टेप बाय स्टेप कैसे फॉर्म फिलअप करना है, कौन कौन सी गलतियों से बचना है ताकि आपका फॉर्म रिजेक्ट ना हो, क्योंकि जितना फॉर्म एक्सेप्ट नहीं होता है उतना फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो जाता है छोटी छोटी गलती के कारण। जैसे टेंथ में कितना मार्क्स डालना है, कहां से फॉर्म अप्लाई करें, अगर बात करें अगर मार्क्स डालने में ऊपर नीचे हो गया, प्लस माइनस हो गया, उस सारा कैटेगरी में भी आपका अधिकांश फॉर्म देखने को मिलता है, नेम मिसमैच में भी मिलता है। तो आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि आपका कितना जो प्रीवियस ईयर कट ऑफ गया था किस डिवीजन से कितना देखने को मिल रहा था ट्रेड वाइज, कम्युनिटी वाइज, और कहां से आपको फॉर्म फिलअप करना चाहिए कि आपका लोएस्ट कट ऑफ जाए और Selection का जो चांस है वो ज़्यादा से ज़्यादा आपको देखने को मिले। तो चलिए सीधे चलते हैं, आपका जो कट ऑफ यहाँ पे आया है उस पर कट ऑफ पे चलते हैं और करते हैं वीडियो की शुरुआत। उससे पहले जो लोग भी चैनल पर फर्स्ट टाइम है सब्सक्राइब करके बेल बटन ऑन कर दीजिएगा ताकि इसी तरह भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलते रहे। डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मिलेगा, जरूर जरूर ज्वाइन करिए। छोटे मोटे अपडेट पीडीएफ वगैरह आपको देखने को मिलते हैं और जो कट ऑफ का पीडीएफ हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे मिल जाएगा। तो व्हाट्सएप ग्रुप का जो लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाकर जितने भी न्यू मेंबर अभी तक ज्वाइन नहीं किए फटाफट करके ज्वाइन कर लीजिएगा, क्योंकि वहां पे भी आपको बहुत सारे अपडेट देखने को मिलते रहते हैं। तो देखिए, जैसा कि आप सभी को पता है कि अगर आप ऑफिशियल कट ऑफ का बात करते हैं नॉर्थ north western railway का, तो यहाँ पे देखिए आपको रेलवे का ऑफिशियल साइट पे भी जाइएगा तो भी आपको यहाँ पे कट ऑफ जो है वो नहीं मिलेगा। आप कहीं भी ऑनलाइन चल जाइए कट ऑफ आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि इसका जो ऑफिशियल कट ऑफ है वो रिलीज नहीं किया जाता है। पर मैंने यहाँ पे बहुत कोशिश किया, जो N W R, N W R में अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं कुछ कुछ कैंडिडेट का वहाँ कॉन्टैक्ट नंबर मिला, उनसे बात किया तो जाके कुछ कुछ डेटा जो है फाइनली सामने आया। फिर भी हम यहाँ पे सारे डिवीजन को कवर नहीं कर पाएंगे। बाकी अगर फर्दर कोई अपडेट आता है या फिर ऑफिशियली आपको पीडीएफ मिल जाता है कट ऑफ का, तो हम उसके ऊपर भी आपको सेपरेट वीडियो देंगे, या फिर वैसा कोई कैंडिडेट मिल जाता है जो रिस्पेक्टिव ट्रेड से होता है, अगर उससे बात होती है हमारी तो हम आपको जरूर से जरूर जिस भी अगर एक ट्रेड का भी कट ऑफ अगर हमारे पास आएगा तो हम जरूर से जरूर उसके रिगार्डिंग भी आपको या तो व्हाट्सएप ग्रुप पे शेयर कर देंगे, नहीं तो कम्युनिटी में, या नहीं तो वीडियो बना के आप, आप सभी को इन्फॉर्म कर देंगे। तो फाइनली आज के इस वीडियो में हम छह ट्रेड का ही कट ऑफ देख पाएंगे, और जिसमें भी हम आपको कम्युनिटी वाइज नहीं बता पाएंगे, सिर्फ आपको इतना बताएंगे कि मैक्सिमम और मिनिमम रेंज आपको क्या देखने को मिला।
अगर आपके भी कोई यहाँ पे फ्रेंड है जो NWR में अप्रेंटिसशिप कर रहे हैं या फिर कर चुके हैं तो उनसे भी आप बात करिएगा। अगर उसके रिगार्डिंग कोई भी कट ऑफ के रिगार्डिंग कोई भी इंफॉर्मेशन आपको मिलता है तो आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप पे आप सेपरेटली मैसेज जरूर करिएगा हम, क्योंकि आपका एक इन्फॉर्मेशन ऑल ओवर इंडिया के जितने भी कैंडिडेट सभी को यहाँ पे इन्फॉर्म कर सकता है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपका ऑल ओवर इंडिया वैकेंसी है इंडिया लेवल पर, तो जितने भी इंडिया के किसी भी राज्य किसी भी डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग करते हैं सभी लोग इसके फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए एक एक करके देखते हैं। अभी छह ही ट्रेड है, आने वाले टाइम में आपको यहाँ पे अपडेट देखने को मिलेगा, क्योंकि आप सभी को पता है कि किसी ने अभी तक कट ऑफ के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो अपलोड नहीं की है, क्योंकि कट ऑफ यहाँ पे अवेलेबल है ही नहीं। ये छह ट्रेड का ही कट ऑफ निकालने में बहुत समय लगे और बहुत सारे का यहाँ पे कॉन्टेक्ट में आना पड़ा, तब जाके आपका इतना जो कट ऑफ का ट्रेड वाइज आपको इतना कट ऑफ देखने को मिल रहा है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे मैकेनिस्ट का। तो मैकेनिस्ट में आपको कट ऑफ जो देखने को मिला, रेंज का बात कर रहे हैं हम, 83 से आपका 87.7% आपका कट ऑफ देखने को मिला। देखिए कट ऑफ जो डिसाइड होता है वो दो तीन फैक्टर पर निर्भर करता है। पहला हम आपको बताते हैं कि कितनी वैकेंसी है, वैकेंसी के ऊपर भी बहुत आपका कट ऑफ जो है निर्भर करता है। और आप सभी को पता है कि N W, N W R apprenticeship में जो हर साल जो जितना वैकेंसी आता है आपको लमसम बता रहे 2000 के आसपास देखने को मिलता है। कभी 2000 से 1-200 ज़्यादा वैकेंसी रहेगा तो कभी 2000 से आपका 1800-1900 वैकेंसी देखने को मिलता है। मतलब आपको 2000 के एवरेज मान के चलोगे तो राउंड ऑफ करके आपका 2000 के आसपास वैकेंसी हर साल इसमें देखने को मिलता है अप्रेंटिसशिप के तौर पर, ठीक है, जिसमें आपको 20% का कोटा और पीईटी आपको यहाँ पे पीटी देना नहीं पड़ता है, इससे आपको छूट देखने को मिलता है। तो ये सारा फैसिलिटी आप सभी को दिया जाता है। आने वाले टाइम में अभी देखिए ट्विटर कैंपेन चल रहा है, आप लोगों ने अभी तक रीट्वीट नहीं किया है तो जल्दी से जल्दी जाकर रीट्वीट भी जरूर करिएगा, ताकि आपके ही हित में रेलवे के द्वारा कोई भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैसला आने की उम्मीद हो। तो ये पहला हो गया। दूसरा इस आप इस फैक्टर पे डिपेंड करता है कि जिस कैटेगरी जिस स्टेट से हैं आप उसमें कितनी वैकेंसी है, ठीक है। तो इस तरह छोटे-छोटे पहलू हैं जिस पर आपका कट ऑफ जो है डिपेंड करता है, पर वैकेंसी पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है, क्योंकि जितना ज़्यादा वैकेंसी होगा कट ऑफ जो है उतना कम जाएगा, और जितना कम वैकेंसी होगा कट ऑफ जो है उतना ही ज़्यादा जानता है। ये सारे फैक्टर आप सभी को भी पता होंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हम कवर करते हैं जो सबसे यहाँ पे डिमांडेबल और सबसे कॉम्पिटेटिव जो आपका ट्रेड है इलेक्ट्रीशियन। इलेक्ट्रीशियन में आपको बहुत ज़्यादा यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिलेगा। अराउंड आप बता दें 84.5 से लेके 91.2% के आसपास इसका कट ऑफ देखने को मिलेगा। अब बहुत सारे कैंडिडेट का डाउट होगा, मैं जानता हूं अच्छी तरह कि सर इसमें ओबीसी का कितना गया, एससी का कितना गया, एसटी का कितना गया, फाइनली ये बताइए। तो देखिए मेरा हमारे पास आपका कैटेगरी वाइज तोड़ तोड़ के डेटा अभी फिलहाल तो नहीं है प्रेजेंट, पर आने वाले टाइम में जैसे ही यहाँ पे अवेलेबल हो जाएगा हम आपको इसके रिगार्डिंग भी वीडियो प्रोवाइड कर देंगे, ठीक है। फिलहाल आप इतना सा काम चला लीजिए, आप समझ जाइए कि कितना रेंज वालों को यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करना चाहिए कि, कि नहीं करना चाहिए, क्योंकि लगातार व्हाट्सएप पे भी मैसेज आ रहे हैं और लगातार कमेंट बॉक्स में तो आ ही रहे। तो फाइनली इस वीडियो के माध्यम से वो सारे कैंडिडेट का जो भी डाउट हो वो क्लियर हो जाएगा।
नेक्स्ट ट्रेड का बात करते हैं, तीसरा ट्रेड हमारा आता है पेंटर। तो पेंटर में आप सभी को देखने मिलेगा कि जो इसमें 67.67 से आपका 51.6 परसेंट आपका कट ऑफ देखने को मिला है, ठीक है। नेक्स्ट आपका बात करते हैं कारपेंटर। तो कारपेंटर का देख लीजिए आपका 58 से लेके 72.6 परसेंट तक आपका कट ऑफ जो है लाइस किया है, मतलब इसके बिटवीन में आपको कट ऑफ देखने को मिलेगा। चाहे बात करें 58 परसेंट आपका एससी का है, एसटी का है, ठीक है, अब वो तो अभी हम नहीं बता पाएंगे, पर इसके बीच आपको कट ऑफ देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं मैकेनिक डीजल, तो इसमें भी आपको अच्छा खासा कट ऑफ में दिन पे दिन उछाल देखने को मिल रहा है। मैकेनिक डीजल में बात करते हैं तो 74 से लेकर आपका 75.4 से लेकर 84.33 परसेंट आपको यहाँ पे कट ऑफ देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट अगर यहाँ पे बात करते हैं फीटर से, तो फीटर से आप सभी यहाँ पे देख सकते हैं 77.16 परसेंट से, एक बार फिर से सुन लीजिए फीटर का, इसमें थोड़ा सा कट ऑफ में आपको निजात देखने को मिल रहा अन्य डिवीजन के मुकाबले। तो फीटर का आपका 77.16 परसेंट से आपका 85.85 परसेंट आपको यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम कट ऑफ का जो रेंज है वो आपको यहाँ पे देखने को मिला। इसका स्क्रीनशॉट लेके आप रख सकते हैं, नहीं तो ये जो पीडीएफ है मैं प्रोवाइड कर दूंगा आपको व्हाट्सएप ग्रुप में, तो जितने भी मेंबर कनेक्ट नहीं हुए अभी कनेक्ट कर लीजिए। और बहुत जल्द आपको यहाँ पे जो बात करें कि अभी कम्युनिटी पोस्ट में पोस्ट किया गया है कि आपको रेलवे के साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि PROFIT STUDY द्वारा डीआरडीओ की वैकेंसी को भी कवर किया जाए, डीआरडीओ के जितने भी अप्रेंटिसशिप आने वाले हैं उनको भी कवर किया जाए, तो आप जरूर से जरूर कम्युनिटी पोस्ट में जो पोस्ट किया गया उसमें अपना वोट जरूर डालिएगा, क्योंकि जितना से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आप सभी वोट यहाँ पे डालेंगे उतना ज़्यादा से ज़्यादा संभावना होगा कि हम यहाँ पे डीआरडीओ को भी रेलवे के जैसा ही यहाँ पे कवर करें, जिसका आप सभी को पता है कि रेलवे का अगर हम कवर करते हैं तो ए टू जेड इंफॉर्मेशन आप सभी को यहाँ पे देखने को मिलता है। सेम उसी के करस्पॉन्डिंग आपका डीआरडीओ का भी ए टू जेड इंफॉर्मेशन देखने को मिलेगा। तो आप सबसे सभी से रिक्वेस्ट है कि जरूर जरूर जाके वहां पे कम्युनिटी पोस्ट में वोट करिएगा, ताकि ये फाइनली हो पाए कि रेलवे के साथ साथ डीआरडीओ को भी कवर कर, किया जाना चाहिए या फिर नहीं किया जाना चाहिए। अगर आपका साथ ऐसे रहा तो धीरे धीरे करके जितने भी यहाँ पे डिपार्टमेंट है, ऑर्गेनाइजेशन है, जिनसे अप्रेंटिसशिप निकलता है, सरकारी भर्ती निकलता है और अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको वहाँ पे फायदा देखने को मिलता है, प्रेफरेंस देखने को मिलता है, वैसे हम सभी यहाँ पे सरकारी भर्ती के अप्रेंटिसशिप को धीरे धीरे करके कवर करेंगे। बस आपका साथ ऐसा ही बने रहना चाहिए। तो चलिए आज के लिए करते हैं वीडियो को एंड यहीं पे। बाकी जो भी अपडेट आएगा उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिएगा, ताकि हर एक तरह का भर्ती का इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिलते रहे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा क्या कि क्या रेलवे के जैसा डीआरडीओ को भी यहाँ पे आपका जितनी भी वैकेंसी आती है अप्रेंटिसशिप के या फिर आईटीआई के लेवल पे, क्या उन सभी को भी कवर करना चाहिए? हमें आपका कमेंट का इंतजार रहेगा। तो चलिए मिलते हैं आपसे नई भर्ती नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।